नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्राउन सामान्य ज्ञान के इस बुक का चैप्टर नंबर 5.7। इसके तहत हम लोग कवर करने वाले हैं अपने चौथे महाद्वीप को, जिसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। जी हाँ, ऑस्ट्रेलिया। तो जितने बच्चे हमारे इस बुक की वीडियो की सीरीज़ को लगातार फॉलो कर रहे हैं, जल्दी से ओपन करिए पेज नंबर 167। यहाँ पे आपको मिलेगा ये महाद्वीप जिसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। और जितने बच्चे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट ये है कि इस बुक को आप मार्केट से बाय करिए और हमारे साथ इस बुक को तरीके से हाईलाइट करिए। कहते हैं कि 10 किताब को एक बार भी ना पढ़ने से ज़्यादा अच्छा किसी एक किताब को 10 बार पढ़ लेना, ठीक है। ध्यान रखिए बस एक बात और कि कुछ करने की भी कीमत चुकानी पड़ती है और कुछ ना करने की भी। फैसला आपका कि आपको कीमत अभी चुकानी है या फिर बुढ़ापे में, ये भी फैसला आपका। तो चलिए बिना वक्त गवाए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो फ्रेंड ये है पेज नंबर 168। यहाँ पे अगर हम नीचे की तरफ थोड़ा सा बढ़ेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। दोस्तों दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, एक होता है ऑस्ट्रेलिया और एक होता है ऑस्ट्रेलिया। जितने भी न्यू स्टूडेंट होते हैं जो इस कॉम्पिटिटिव के कुरुक्षेत्र की भूमि पर जो नए नए स्टूडेंट उतरे होते हैं, उनको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया एक ही है। जी हाँ, आर आई ए ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया में एल आई ए आता है। दोनों में पहला डिफरेंस ये हो गया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, जबकि जो आपका ऑस्ट्रेलिया है ये एक्चुअली मध्य यूरोप में स्थित है। ध्यान रखिएगा, ये एक देश है छोटा सा ऑस्ट्रेलिया, जिसकी राजधानी होती है वियना, और ये महाद्वीप है। चलिए अब बात करते हैं, सबसे पहली बात तो ये कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में कुल देशों की संख्या कितनी है। बेसिक क्वेश्चंस ये हुआ, क्या आपको मालूम है इसके बारे में? चलिए इसके बारे में थोड़े से कुछ समय के बाद में डिस्कस करेंगे कि आखिरकार ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में देश है भी या नहीं। भाई अफ्रीका महाद्वीप में लास्ट वीडियो में हमने जाना था 54 होते हैं। यूरोप की जब हमने बात करी तो उस टाइम पे मैंने डिस्कस किया था 51 देश होते हैं। एशिया महाद्वीप में 50 होते हैं। आगे बात करते हैं उत्तरी अमेरिका दक्षिण अमेरिका के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड का सबसे छोटा तथा सबसे कम जनसंख्या वाला देश है। पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है, कम जनसंख्या वाला महाद्वीप है। और ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपका दक्षिण एवं पूर्वी गोलार्ध में। एसएससी सीजीएल में क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों कई बार कि कौन सा महाद्वीप आकार की दृष्टि से सबसे छोटा है, तो आप बोलोगे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। सबसे बड़ा कौन सा है? आप बोलोगे एशिया महाद्वीप, ठीक है। एशिया, अफ्रीका इन और यूरोप के बारे में हमने क्षेत्रफल आपको डिस्कस किया है। जो बच्चे हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं वो सब बच्चे इस वीडियो पे कमेंट करेंगे तीनों महाद्वीप का एरिया कितने वर्ग किलोमीटर है। आगे बढ़िए, पिछला भूलते रहिए, इस सिद्धांत पर आप पढ़ रहे हो तो अभी इस वीडियो से आप क्विट कर सकते हो, राइट। आगे बढ़िए, पिछला रिवीजन करते रहिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सर्वोच्च बिंदु कौन सा है ऑस्ट्रेलिया का। ये है आपका क्या, माउंट कोसियुस्को। आखिरकार इसकी ऊंचाई कितनी है? इसकी ऊंचाई होती है 2228 मीटर। और जो निम्नतम बिंदु होता है ये कौन सा होता है? ये होती है आयर झील।
और प्रमुख नदी बेसिन कौन सा है? Most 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 time पे पॉइंट है कि आखिरकार जो प्रमुख नदी बेसिन है इसको बोलते हैं मर्रे डार्लिंग। क्या कहते हैं? मर्रे डार्लिंग। अच्छा, मर्रे डार्लिंग जो ये रिवर है दोस्तों, ये आखिरकार आ, नदी बेसिन जो है इसकी लंबाई कुल कितने किलोमीटर है? Rapid fire revision, live class, unlisted and private class आप सबको याद होगी अच्छे से, तो वहाँ पे मैंने डिस्कस किया है, तो इसका भी आंसर भेजिएगा। अगर नहीं मालूम है तो गूगल करिएगा, याद आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे ना आपको एक पॉइंट इस बुक के ऊपर और लिखना है कि आखिरकार जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है इसकी खोज किसने करी थी। एग्जाम में आपसे पूछता है कई बार। दोस्तों जो आपको ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है इसकी खोज दो व्यक्तियों ने मिलकर करी थी। एक था आपका एबेल तस्मान, ध्यान रखिएगा इनका नाम क्या है, एबेल तस्मान। कब करी थी? 1642 में, ठीक है। उसके बाद कुछ समय के बाद में एक पर्सनैलिटी और आया जिसका नाम था कप्तान कुक, राइट, कप्तान कुक। और कुछ हिस्सा 1769 में खोजा गया। उसके बाद आपका तैयार हुआ ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। क्या हुआ? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। और इस महाद्वीप में कुल देशों की संख्या कितनी है, कुल कितने देश हैं, अगर ये बात आपसे पूछी जाएगी तो आप बोलोगे इसमें 22 देश हैं। देखिए कुछ चीज़ आपको हौच पौच लग रही होंगी, साइडों में लिखते रहिए बुक के, जब रिवीजन करोगे उस टाइम आपको मजा आएगा पढ़ते समय, ठीक है। इसलिए कह रहा हूँ जो लिखना है एडिशनल फैक्ट आपको बुक के ऊपर लिखनी है। अब बात करते हैं सबसे बड़ा नगर कौन सा है यहाँ पर, तो सबसे बड़ा जो दोस्तों नगर है वो है आपका सिडनी। यहाँ का क्या है? सिडनी। और सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, तो सबसे बड़ा बंदरगाह आपका है सिडनी। अच्छा, हम भारत में रहते हैं, ये आपको अच्छे से मालूम होगा ना, तो भारत में आखिरकार कुल बंदरगाह कितने हैं? छोटे मोटे बहुत सारे, उनकी गिनती मत करना। जो सबसे बड़े जो बंदरगाह भारत के अंदर है उसकी संख्या कितनी है? ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। पिछली सीरीज में डिस्कस करी थी, कर रखा है हमने। भाई जो पढ़ रहे हैं तरीके से उनको याद होगा ना। चलिए याद है तो भेजिए आंसर, थर्टीन राइट आंसर था इसका। अब दोस्तों मर्रे डार्लिंग के तहत आपको ब्रैकेट में एक चीज़ और लिखनी है कि मर्रे डार्लिंग की कुल लंबाई होती है कितनी? Three seven five zero kilometre. चलिए अब थोड़ा सा और बढ़ते हैं। देखिए खोजकर्ता का नाम यहाँ पे आ चुका है कैप्टन कुक, मुझे लगा कि नाम शायद नहीं होगा यहाँ पर, बट जस्ट मुझे याद आया। इसमें एबल तस्मान लिखना है। एबल तस्मान का नाम है नहीं लिखा हुआ है, जबकि एबल तस्मान ने सबसे पहली बार ऑस्ट्रेलिया की खोज करी थी। बाकी का थोड़ा बहुत हिस्सा जो खोजा था इन्होंने खोजा था कैप्टन कुक ने। अब बात करते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के चारों ओर क्या है। चारों ओर प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, बाकी और भी छोटे मोटे सागर हैं, बट आपको दो चीज़ ध्यान रखनी है। एक प्रशांत महासागर है, हिंद महासागर है, इसको करिए हाईलाइट। और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड तथा आसपास के जितने भी द्वीप हैं इनको मिलाकर के क्या बनता है, इनको मिलाकर के बनता है ओसेनिया। क्या बनता है? ओसेनिया। तो ओसेनिया में कौन-कौन शामिल है? ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है और न्यूजीलैंड भी शामिल है और उसके आसपास के कुछ द्वीप स्थित हैं।
चलिए अब बात करते हैं कि ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि कहते हैं। क्यों भाई प्यासी भूमि इसे क्यों बोलते हैं? दोस्तों प्यासी भूमि बोलने की इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि यहाँ पर बिल्कुल नाममात्र वर्षा होती है, यहाँ वर्षा बहुत कम होती है, ठीक है, सूखा रहता है मैक्सिमम एरिया में, इसलिए इसको बोलते हैं क्या, प्यासी भूमि। अब इसका एक नाम और है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का, इसको बोलते हैं द्वीपीय महाद्वीप। दो नाम है इसके ऑस्ट्रेलिया के, एक नाम है इसका प्यासी भूमि और ब्रैकेट में और लिखिएगा क्या, यहाँ लिखिए द्वीपीय महाद्वीप, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, I think यहाँ का कवर हो गया, हाँ ये भी कवर हो गया। <laughs> चलिए ऑस्ट्रेलिया के जो मूल निवासी होते हैं उसे क्या क्या कहते हैं? जो ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी होते हैं इसे बोलते हैं अबोरिजिनल, तथा न्यूजीलैंड के जो मूल निवासी होते हैं उसे क्या बोलते हैं, माओरी। आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि जो माओरी जनजाति है वो कहाँ पर पाई जाती है, तो इसका संबंध कहाँ से है, न्यूजीलैंड से। कहाँ से है, न्यूजीलैंड से। चलो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, बाकी की चीज़ आप छोड़ सकते हो। अगर हर एक लाइन को मैं आपको हाईलाइट करवाऊंगा तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये नाइंसाफी हो जाएगी इस वीडियो के साथ। अब जिसको ज्ञान के लिए पढ़ना है तो वो एक एक लाइन को अपने अकॉर्डिंग पढ़ सकता है अपने नॉलेज के आधार पर। देखिए ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड का सर्वाधिक बॉक्साइट एवं सीसा उत्पादक देश है। जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है इसमें वर्ल्ड के सबसे अधिक क्या मिलता है, बॉक्साइट मिलता है और सीसा मिलता है। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में कुछ पशु पक्षी ऐसे भी हैं जो अन्य महाद्वीप पर नहीं पाए जाते, जिसमें आपका है सबसे बड़ा कंगारू, ठीक है, कंगारू बोलते हैं इसको कुछ कुछ लोग, ठीक है। एक होता है कोकाबर्रा। आपसे पूछता है कोकाबर्रा वास्तव में क्या है, एक पक्षी है, उड़ता पक्षी, ठीक है, और ये कहाँ मिलता है, ये आपको मिलता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट आपका न्यू साउथ वेल्स की हंटर घाटी को ऑस्ट्रेलिया का रूर कहा जाता है, ऑस्ट्रेलिया का रूर कहा जाता है। अब ये रूर किस चिड़िया का नाम है भाई, किसी को मालूम है? देखिए अभी मैंने कुछ टाइम कुछ दिन पहले क्लास ली थी ना, जो दूसरे प्लेटफॉर्म पे क्लास हुई थी, वहाँ डिस्कस किया था मैंने रूर का अर्थ क्या होता है। हर देश का अपना खुद का एक रूर होता है, एक होता है सुरूर होता है, एक एक सुरूर होता है, एक रूर रूर होता है। तो आखिरकार ये रूर क्या है भाई, जरा बताओ मुझको। दोस्तों रूर वास्तव में एक ऐसा क्षेत्र होता है जो खनिजों से संपन्न होता है। अब भारत का रूर किसे कहा जाता है, एग्जाम में ये पूछा गया है, या फिर किस नदी को भारत के रूर की संज्ञा दी गई है। रूर ये संज्ञा मिलती है दामोदर नदी को। और भारत का जो रूर है वो किस प्रदेश को कहा जाता है, दोस्तों ये कहा जाता है झारखंड प्रदेश को भारत का रूर कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपसे ये पूछता है कि आखिरकार भारत का रूर पठार कौन सा है, ये आपका छोटा नागपुर का पठार। तो रूर का अर्थ ये होता है कि वो ऐसा क्षेत्र जहाँ पर खनिजों की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है, जो उसकी अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करती है।
आपको पता है ना, मैनचेस्टर वगैरह लास्ट सीरीज में डिस्कस किया था हमने, ठीक है। टेक्सटाइल क्या होती है ये डिस्कस किया था, तो उसी में एक रूर टर्म को भी अपना ऐड कर लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों कि वर्षा की कमी के कारण ऑस्ट्रेलिया में केवल 4% भूमि पर कृषि होती है। मोस्ट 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 टाइम भी है। लेकिन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख जो गेहूं उत्पादक देश हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। गेहूं उत्पादक देश भी कुछ ऑस्ट्रेलिया के पास में है, इसका है न्यू साउथ वेल्स, जो अभी हमने नाम कुछ समय पहले सुना था। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच में एक जल संधि है जिसका नाम है टॉरेंस। तो टॉरेंस जल संधि कहाँ पर पाई जाती है? ये आपको मिलती है ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच में। अब ये जल संधि क्या होती है? संधि का मतलब ट्रीटी, ट्रीटी का मतलब आपस में थोड़ा सा मिलन करना, ठीक है। अब जैसे कि ये एक देश है, ये देश आपका है, तो यहाँ पर एक छोटी सी जल की पट्टी होती है जिसकी द्वारा आपस में दो अलग-अलग महाद्वीप या दो अलग-अलग देश आपस में कनेक्टेड होते हैं। हैं भी कनेक्टेड और नहीं भी हैं, बट जल की पट्टी के सहारे ये यातायात कर सकते हैं। इसे बोलते हैं जल संधि। क्या बोलते हैं? जल संधि। कोई दिक्कत नहीं किसी को? सही है ना बेटा? अगर कोई भी आपके मन में डाउट हो किसी भी पॉइंट को लेकर के, आप मुझे बिंदास इस वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं बार-बार एक वर्ड का प्रयोग कर रहा था, न्यूजीलैंड, है ना। तो न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है। ये होता है आपका कीवी। क्या होता है? कीवी। इसके अलावा आपको और एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को क्या कहते हैं? The land of golden fleece या फिर लैंड ऑफ कंगारू, प्यासी भूमि या फिर प्यासी भूमि का देश और द्वीपीय महाद्वीप, ये सभी इसके नाम हैं। ये भी आप अपनी इस बुक के ऊपर लिख लीजिएगा। देखिए, जो मैं आपको एडिशनल फैक्ट दे रहा हूँ ये पिछले एग्जाम में, प्रीवियस एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, ये तो आपको याद करने करने हैं, ठीक है। अब जब एडिशनल फैक्ट इस बुक में नहीं दी गई, इसका अर्थ ये नहीं कि ये बुक बिल्कुल ख़राब हो गई, हम नहीं पढ़ेंगे। अब काफ़ी सारी चीज़ें इसमें मिस है। आप जो भी बुक पढ़ोगे हर जानकारी आपको हर एक बुक में नहीं मिलने वाली, चाहे आप किसी भी पब्लिकेशन को फॉलो क्यों ना करो, आपको मल्टीपल सोर्स से पढ़ना पड़ता है, बट आपके पास टाइम नहीं है इतना, इतना सोर्स नहीं है, इतनी बुक्स बाय करने का इतनी कैपेसिटी नहीं है, ठीक है। बेस्ट ऑप्शन ये है कि इस वीडियो को आप दो बार देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट हमारा महाद्वीप है अंटार्कटिका महाद्वीप, ठीक है। इसको हम कवर करेंगे अपने अगले वीडियो में। बस ये वीडियो लगता है बहुत छोटा बन गया, कोई दिक्कत नहीं, छोटा वीडियो बन गया। बाकी दोस्तों इस सीरीज़ को हम बहुत ही जल्दी इस वीडियो की प्ले लिस्ट जो हमने बना रखी है उसे या तो रिमूव कर देंगे इस चैनल से या फिर उसको बिल्कुल प्राइवेट कर देंगे। जब तक ये क्लास पब्लिक है देखिए, बुक को हाईलाइट करिए। वीडियो कम्प्लीटली एड फ्री है, ऐड नहीं आएंगे। आगे कंडीशंस क्या बनती है, ऐड लगानी पड़ जाए वो डिपेंड करता है यूट्यूब की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग, ठीक है। Bye bye and take care. पसंद आई लाइक करिए, नहीं पसंद आई डिसलाइक करिए। डिसलाइक करने वाला सब्सक्राइब नहीं करेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। Bye bye and thank you so much.